हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका कंप्यूटर स्लो अचुका है तो उसको फास्ट कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो में आपको लगबग आठ दस स्टेप्स बताने वाला हूं जिनको फॉल्म क इस पर आपको केबोर्ड पर विंडो प्लस और काप्टन प्रेस करना है और टाइप करना है टैंप और एंटर फ्रेस कर देना है यहां पर आपको सभी फाइल को स्लेक्ट करके डिलेट कर देना है और जो फाइल डिलेट नहीं हो रही उसको स्केप कर देना है यहां से प्रेस करना है और टाइप करना है स्री टेम स्री प्रेस करना है इंटर यहां से आपको सभी फाइल स्कूप दिलेट कर देना है पहले की तरह और क्लोज कर देना है टेबल अब बढ़ते है हमारे ठर्ट स्तेब की ओड एक बार फिरसे आपको की बोर्ड पर विन्ड़ आर का पृटन दितना है और टाइप करना है प्री फैट्- parasite Всि ए-पर प्रीच करना है सभी नंसमेश कर देना है और फिर से आपको अपनी ओम स्क्रियन प्रा जाना है आप बढ़ते हैं हमारे फौश step की और इसके लिए आपको window search bar में आपको type करना है disk clean up पर इससा आपको open कर लेये और o is and press मॉपन कर देना है यहां यहां पर आपको जो भी file को आपको select करना है उनको select कर लीजिये और ओक पर इस कर दीजिए यहां पर डिल्ट करने वी पुछेगा आप लिपकर दीजिए इसके बाद आपको और एंग पर आपको और स्क्रीन पर आजाना है और हमारे 4 स्टेप मेट होचिते हैं बढ़ते हैं हमारे 500 स्टेप्स के लोग यहां पर आपको राइट निक करना है जाना यह उपर होनी गया बाद आपको यहां पर Stardust option दीखेगा उस पर click करना है कि यहां पर आप QN apps को disable करने को देना है जिने आप बैखरांड में अनेबल नहीं रखना साथ है यहां पर में जैसे कई सारे apps को disable करने वाला हूँ इतना करने के बाद window क्लोज कर देना है इसके बाद आता है हमारा six step इसमें आपको settings में जाना है settings में जाने के बाद display पर जाना है setup पर जाना है यहाँ पर आपको temporary file को select करना है temporary file को select करने के बाद यहाँ पर जिन जिन data files को आप delete करना साथ है उनको select कर लीजिए मैं select कर लेता हूँ और remove file पर click कर देना है यहाँ से window close कर देना है अब जते हैं हमारे seven step के और this PC की properties में जाना है आपको change settings पर जाना है advanced settings यहाँ पर आपको select करना है adjust best performance और apply कर देना है okay press करना है और यहाँ पर window close कर देना है इसके बाद हमारा जो आठाव step आता है उसमें आपको अपनी RAM का size calculate करके रखना है यानि कि अगर मेरे आप 4G भी RAM है तो उसको मुझे dead गुणा से गुणा करना है यानि कि 4 गुणा 1024 गुणा dead इसको 3 से गुणा करना है यानि कि dead और 3 दोनों से गुणा करना है इसी बाद शुरू होता है हमारा add step आपको this PC की properties में जाना है यहां पर फिर से change setting में जाना है advanced में जाना है settings, advanced, change यहां पर आपको custom size पर click करना है यहां पर आपको calculate किया हूँआ size आपको type करना है और ok पर click करना है और apply कर देना है ok, ok और last method कर देना है इसके बाद हमारा जानों one step आता है उसमें आपको एक software की ज़रूर्ट पढ़ेगी तो इसके लिए आपको सबसे बहुए Google Chrome ओपन कर देना है यहां पर type करना है Meme Reduct GitHub type करने के बाद सबसे पहली website को आपको open कर लेना है यहां पर निच्चे आपको side में latest लिखा हुआ दिखेगा release इस पर आपको पहली करना है यहां पर जिस फाइल की अंत में ex ही लिखा हुआ है उस फाइल को आपको download कर लेना है फिर आपको window क्लोज कर देना है फिर आपको 30 PC में जाना है download में जाना है और इस software को आप open कर लेना है next कर देना है next कर देना है और install यहां यहां पर यह हमसे update के लिए पुछ रहा है तो मैं आप इसको update कर लेना आता हूं यहां पर आपको update करने के बाद यहां पर कुछ इस तरह का interface नजर आएगा यहां पर आपको simply में आपको बता देता हूं कि यहां पर जो एक बार नीचे बार में जो numbers दिख रहा है आपको orange color में वह आपको यह बता रहा है कि आपकी ram over कितनी use हो चुकी है फिलहाल मेरा यहां पर 65 दिखा रहा है यानि कि मेरी 65% ram over use हो चुकी है तो यह मतलब थोड़ा आई है तो मैं इसको कम करना चाहूँ तो मैं इसको कम कर सकता हूँ तो यहां पर आपको एक clean memory का option दिख रहा हुगा उस पर आप click करते हैं तो click करते हैं तो आपकी यह जो ram over यह वो आटोमेटिक लिकम हो जाएगी एक वर फिर से try करता हूँ है यहां पर आप निच्चे देख सकते हैं पहले आप और औरेंज कलर में सो रहा था अब यह नंबर green कलर में सो रहा है यहां पर यह गटकर आप लगवो 40 के करीब आ चुका है यानि कि अगर मेरे PC की RAM वो रही है अगर high use हो रही है तो मैं उसको कम से कम कर सकता हूँ अब देखिए इसके यूज से आपको फरक्या पड़ेगा कि अगर आपकी PC की RAM वो रही है अगर high use हो रही है तो आप उसको कम करेंगे तो आपको मतलो computer में ज्यादा RAM बचेगी तो इससे आप कंप्यूटर ज्यादा फास्ट चलेगा अब आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने जा रहा हूँ इसकी जिससे यह आपकी computer को मतलो RAM वो रहने पर automatically clean कर देगा और जैसे आप अपना सिस्टम सालू करते हैं तो यह automatically background पर रहेगा जिससे यह हाई मोर को clean करता रहेगा तो चलिए आपको इसकी settings के बारे में बता देता हूं तो simply आपको सबसे पहले settings में जाना है settings में जाने के बाद आपको general में जाना है यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको load startup on system वाले option को आपको enable कर देना है and फिर आपको memory cleaning में जाना है यहाँ पर आपको सिबसे नीचे यहाँ पर यह option नजर आ रहा है clean when above percentage ऐसा कुछ option है तो यहाँ पर आपको अलग वगए आपको से यह पूछना चाहता है कि आप मुदलों आपकी कितनी percent high जाने पर clean करना चाहता है तो आपको simply यहाँ पर अपने साफ से number type कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर 60 type करते हैं ठीक है तो यहाँ पर फिर इसके बाद है यहाँ पर आपको एक option दिख रहा है यूज transparent background इसको आपको on कर देना है और simply यहाँ से आपको close कर देना है यह करने के बाद आपको यहाँ पर आप जब भी आप अपनी memory को clean करेंगे आप कितने पर चाहें तो कितने पर आपको clean कर सकते हैं लेकिन जादा बर मत कीजिएगा एक बार और पर की दिखा देता हूं तो दोस्तों हमारे 9 steps complete हो चुकी हैं यानि कि हमने 9 तरीके complete कर लिए हैं तो इसके बाद आपको अपना PC को restart कर लेना है दोस्तों इस वीडियो बस इतना ही उमीद करता हूं आपको वीडियो प्रसंद आया है तो आपको like करना है और comment section में आपको अपनी राय देनी है कि वीडियो कैसा लगा और चैनल को subscribe जूल कर लेना जबते हैं नेक्स वीडियो की साथ तब तरके लिए गुद बाई